दूसरी पाली की sakshmta pariksha जाने क्यों हुई है स्थगित। नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। 27 February को sakshmta pariksha की दूसरी पाली की परीक्षा Bihar विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा स्थगित की जा चुकी है। आपको बता दें कि ये परीक्षा कुछ तकनीकी कारणों से रद्द हुई है। अब ये जल्द ही अभ्यर्थियों यानी नियोजित शिक्षकों को इस बारे में जानकारी दी जाएगी कि अब रद्द हुई ये परीक्षा कब और किस तारीख को आयोजित होगी। आपको बता दें कि इसकी जानकारी Bihar Board के परीक्षा नियंत्रक द्वारा विज्ञप्ति जारी करके दी गई है। खबर सामने आई है कि 27 February को आयोजित हुई दूसरी पाली की परीक्षा में Bihar के बावन केंद्रों पर तकनीकी समस्या उत्पन्न हो गई थी, जिस वजह से शिक्षक अभ्यर्थियों को परीक्षा हॉल में दो घंटे बैठने भी पड़े, लेकिन फिर अंतिम समय में उन्हें सूचना मिली कि परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। आपको बता दें कि ये तकनीकी समस्या पटना के साथ साथ प्रदेश के नौ जिलों में बनाए गए केंद्रों पर भी देखने को मिली थी, जिस वजह से कई परीक्षा केंद्रों पर शिक्षक अभ्यर्थियों ने हंगामा भी किया। हालांकि इस दिन पहली पाली की परीक्षा शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुई थी। मालूम हो कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए आयोजित हो रही ये sakshmta pariksha 26 February से शुरू हुई है और 6 मार्च तक चलेगी। पहले दिन आयोजित हुई इस परीक्षा में करीब 35 से चालीस हजार शिक्षकों ने प्रदेश के नौ जिलों में बावन केंद्रों पर भाग लिया था। इस दौरान कुछ केंद्रों पर उपस्थिति भी कम देखने को मिली थी। कई ऐसे शिक्षकों को लेकर खबर आई कि ऑनलाइन आयोजित हो रहे इस परीक्षा में उन्हें माउस चलाने के दौरान थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। बता दें कि इस परीक्षा के लिए करीब दो लाख और बत्तीस हजार नियोजित शिक्षकों ने आवेदन किया है। परीक्षा के दौरान काफी सख्ती भी देखी गई। कदाचार को रोकने के लिए कई चीजों पर पाबंदी थी। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट ले जाने पर भी पाबंदी थी। साथ ही परीक्षा केंद्रों पर प्रवेश के दौरान भी अभ्यर्थियों की दो स्तरों पर जांच हुई थी। इसके अलावा अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा हॉल में मोबाइल भी ले जाने की अनुमति नहीं दी गई थी। जिन भी अभ्यर्थियों ने अपने साथ मोबाइल फोन लाए थे, उनसे परीक्षा केंद्र के मुख्य गेट पर ही मोबाइल को रखवा लिया गया था। इसके अलावा इस दौरान जूता मोजा पहनकर भी जाने की अनुमति नहीं दी गई थी। जो भी अभ्यर्थी इस दौरान जूता मोजा पहनकर आए थे, उनसे भी परीक्षा केंद्रों पर बाहर में ही जूते मोजे खुलवा लिए गए थे। इसके अलावा जिन शिक्षकों ने चेन पायल आदि पहने थे, उससे भी उतरवा लिया गया था। ये सभी व्यवस्थाएं कदाचार मुक्त परीक्षा करवाने को लेकर की गई हैं, ताकि परीक्षा को सफलतापूर्वक आयोजित करवाया जा सके। इसके अलावा परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा देने पहुंचे अभ्यर्थियों की अटेंडेंस भी बायोमेट्रिक तरीके से ही ली गई है। इसके अलावा परीक्षा केंद्रों पर पर्याप्त संख्या में सशस्त्र पुलिस बल भी देखने को मिले थे। साथ ही स्टैटिक दंडाधिकारी की प्रतिनियुक्ति का भी निर्देश दिया गया था। आज के लिए फिलहाल इतना ही। यदि आप भी sakshmta pariksha में शामिल होने वाले हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।